नमस्कार, मैं R.D. Bharti और आप देख रहे हैं Bihari Sultan. उत्तर प्रदेश के चुनाव से संबंधित हम आपके सामने जो खबर लेकर प्रस्तुत हुए हैं, उत्तर प्रदेश के चुनाव में एक ट्विस्ट सा आ गया है। सपा और भाजपा दोनों लंबे लंबे वादे कर रहे हैं, हर जगह वादे कर रहे हैं। और आज बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव Satish Chandra Mishra जी औरैया में मीटिंग कर रहे थे। उन्होंने भाजपा के शासनकाल के जितनी भी कमियां थी, जो जो घटनाएं हुई उत्तर प्रदेश में, जो जो प्रशासन ने लोगों के साथ अनदेखी की, अन्याय किया, वो सबकी गिनती करा रहे थे। उन्होंने हाथरस कांड का भी जिक्र किया और साथ में जो विकास दुबे के साथ जो किया गया और उनके साथ बहुत सारे और लोग जो आरोपी बनाए गए, कितना उनका उसमें कसूर था। विकास दुबे माना कि वो मतलब अपराधी था, लेकिन एक अपराधी के आड़ में उस समाज के, उस गांव के उनसे जुड़े लोग जो अपराधी नहीं थे, उनको जेल में डालकर भाजपा ने कितना बड़ा काम किया अपने शासनकाल में, उस सब गिनती करा रहे थे। ऐसे उत्तर प्रदेश की जनता जानती है कि रोमियो स्क्वाड ने कितना काम किया पूरे उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश पुलिस सुर्खियों में रही है, चाहे वो गोरखपुर का कांड हो, चाहे अल्ताफ का कांड हो, या बहुत सारे कांड हुए हैं जहां पर बहुत सारे निर्दोष नागरिक उत्तर प्रदेश पुलिस के शिकार हुए। सब एक एक करके बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव गिनती करा रहे थे। एविडेंस और गवाह किस तरह से क्रिएट किए जाते हैं, कैसे तैयार किए जाते हैं, वो सब वो बता रहे थे आम जनता के बीच। हर जगह यही देखने को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश की जनता त्रस्त है। चाहे डीजल पेट्रोल तो एक एग्जाम्पल है, कोई भी ऐसी वस्तु नहीं दिखाई देती जो महंगाई की चरम सीमा पर ना हो। कहने के लिए आप गैस सिलेंडर, डीजल, पेट्रोल कह सकते हैं, लेकिन क्या खाने पीने की वस्तुएं सस्ती हैं? क्या कपड़े सस्ते हैं? सीमेंट सस्ती है जो लोग मकान बना सकें? किसी प्रकार का सामान आप देख लीजिए, महंगाई की चरम सीमा पर है। और ये चुनाव के मुख्य मुद्दे होते हैं। केवल हाईवे दिखा लेने से आम जनता वोट नहीं दे सकती। आम जनता अपने घरों को देखती है, किचन को देखती है, अपने बच्चों के देह पर कितने कपड़े हैं वह देखती है। आप हाईवे दिखाएं, वो टीवी का शोभा हो सकता है। उत्तर प्रदेश की जो जनता है वो रोजगार डिमांड कर रही है, वह महंगाई से त्रस्त है, उनके फसलों के दाम नहीं मिलते, उनको बोते समय यूरिया खाद नहीं मिलते, जगह जगह मारपीट हो रही है खाद के लिए। हर जगह जो है कोटेदार अपना राशन बचा लेते हैं, लोगों को पूरा राशन नहीं देते। भले ही आप सुर्खियां बटोर लें कि हमने डबल राशन देने की तैयारी की है, लेकिन डबल राशन में आम जनता तक कितना मिलेगा ये कहना मुश्किल है। और ये सारी गिनतियां होगी अभी चुनाव से पहले। मैं आपको बिल्कुल बताने वाला हूं एक मुख्य खबर जो अभी अभी निकल कर आई है। चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदेश के लिए, उत्तराखंड के लिए अपनी तैयारी करीब करीब मुकम्मल कर ली है और हो सकता है जनवरी के पहले सप्ताह में अधिसूचना जारी कर दी जाएगी, यानी उत्तर प्रदेश में आचार संहिता लग जाएगा। और आचार संहिता लगने के बाद उद्घाटन कार्यक्रम नहीं होंगे, कोई भी घोषणाएं सरकारी तौर पे नहीं हो पाएगी। ऐसे केंद्र सरकार के ऊपर भी ये लागू होनी चाहिए कि उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब यानी पांच राज्यों के लिए किसी प्रकार की कोई घोषणा ना करे, ये चुनाव आयोग को करना चाहिए। लेकिन आचार संहिता इन पांचों राज्य के लिए लग जाएगी और उसके बाद फरवरी के फर्स्ट वीक से मतदान होना शुरू हो जाएगा। अब देखना यह है कि इस बार बहुजन समाज चुनाव में कितना रोल करता है। क्या अपने नेता यानी बहन मायावती जी को मुख्यमंत्री के तौर पर चुनती है या नहीं चुनती है? हर कोई अपना अपना भविष्य देखने लग जाता है और अपना अपना भविष्य के चक्कर में सबका भविष्य चौपट हो जाता है। क्योंकि आप किसी भी दल में जाएंगे तो उस दल में एक प्रकोष्ठ के आप अध्यक्ष हो सकते हैं, पूरे दल का कभी अध्यक्ष नहीं बन सकते हैं। बहुत सारे एस सी एस टी के नेता कांग्रेस में हैं, सपा में हैं, बाकी दलों में भी हैं, लेकिन उसके वो राष्ट्रीय अध्यक्ष या प्रदेश अध्यक्ष तक भी नहीं बन पाते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि एस सी एस टी को बड़े पद का मौका बहुजन समाज पार्टी में मिलती है और बहुजन समाज पार्टी सत्ता में आने के लिए पूरी तैयारी कर चुकी है। बिल्कुल चुन चुन के प्रत्याशी ये रख रहे हैं और लोगों के चॉइस से संभावना ऐसी जताई जा रही है कि इस बार बसपा सत्ता में आ जाएगी। आप बने रहिए Bihari Sultan चैनल पर। हम फिर मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।